हेलो दोस्तो आज की वीडियो में बात करेंगे यामा की सबसे फेमस और रेट्रो बाइक यामा RX100 के बारे में जो की काफी जल्दी फिर से इंडिया में लॉंच हो सकती है और कब तक की बाइक इंडिया में आएगी कितना प्राइस होगा इसका ये सारी डिटेल आपको आज इस वीडियो में मिलने वाली है तो चली वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं दोस्तो पहले वाली RX100 की बात करें तो उस टाइम के हिसाब से RX100 की जो लुक्स और डिजाइन था वो काफी अट्रेक्टिव था और इसमें 98.2cc का 2-stroke का इंजन मिलता था जिसमें 11.2 HP की पावर मिलती थी और 10.45 NM का टॉक मिलता था जो की उस टाइम के हिसाब से काफी अच्छी पावर मानी जाती थी साथ ही 4-speed gearbox इस बाइक में मिलता था और इसके फ्रंट में conventional टाइप के front fork साथ ही rear में twin shock absorber suspension मिलते थे और safety के लिए front और rear दोनों में ही काफी best quality के drum brakes मिलते थे लेकिन RX100 के next generation model की बात करें तो अब ये bike RX 125 या फिर RX 155 CC में launch होगी इसमें round shape की LED headlight मिलेगी round shape की LED DLS मिलेगी round shape की LED tail light मिलेगी और round shape के ही indicators इसमें मिलेगी साथ ही दोस्तो जो इसका meter console है ये भी round shape में ही मिलेगा और बात करें safety की तो new RX100 में front में disc brake मिलेगा साथ ही single channel ABS भी इस bike में मिलने वाला है तो दोस्तो इस bike की looks और design की बात हो गई है अब बात कर लेते हैं इसके launch rate की तो अभी तक कोई भी confirm launch rate इसके बारे में नहीं आई है दोस्तो अगर price की बात करें तो इसका extra room price 1,20,000 रुपे से start हो सकता है तो ये थी सारी details यामा RX100 के next generation model के बारे में अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर देना, share कर देना और अभी तक आपने इस channel को subscribe नहीं कराए तो दोस्तो channel को subscribe कर लेना और bell icon भी प्रेस कर देना ताकि आपको bikes के new updates मिलते रहें और वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद मिलते हैं next वीडियो में thanks for watching